ये लो Awal, खा लो।
फोक, तुम स्पून क्यों नहीं लाए? Why didn't you bring a spoon?
सारे चम्मच झूठे थे। All the spoons were used.
मुझे लगा ही था। I thought so. जब भी आपने किसी को कहना हो कि मुझे लगा ही था, मुझे ऐसा लग ही रहा था, मुझे ऐसा लगा ही था, तो English में बोलो I thought so.
Awal, इसकी बैटरी चेंज कर दो। Please change its battery.
ये तो तुम खुद भी कर सकते हो। It's not rocket science. It's not rocket science हम तब बोलते हैं जब हमारा मतलब हो कि ये बहुत आसान सा काम है, ये कोई कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लेक्स काम नहीं है। It's not rocket science मतलब कि इसके पीछे कोई ऐसी साइंस, ऐसी टेक्नोलॉजी की जरूरत नहीं पड़ती जो रॉकेट बनाने के लिए काम आती है। ये तो सिंपल सा काम है। It's not rocket science.
ठीक से साफ करो। Clean it properly.
इसकी बात मत सुनो, ये इसका रोज का है। Don't listen to her, it's her everyday story. Everyday story का मतलब है कि रोज रोज का काम है, रोज की बात है। Everyday story. मेरे सर पर हाथ रख के कहो कि तुम झूठ नहीं बोल रहे, यानी मेरी कसम खा के कहो कि तुम झूठ नहीं बोल रहे। इसकी English होगी swear on me that you are not lying. मेरी कसम खा के कहो कि तुम झूठ नहीं बोल रहे। स्वेयर मतलब कसम खाना, और स्वेयर की पास्ट फॉर्म है स्वोर। तुमने मेरे सर पर हाथ रख के कहा था कि तुम झूठ नहीं बोल रहे थे। You swore on me that you were not lying.
Awal, मुझे बहुत भूख लगी है। I am so hungry.
मुझे बिल्कुल भी भूख नहीं लगी है। I am not at all hungry. Not at all का मतलब है बिल्कुल भी नहीं। इसे आप इस तरह से भी बोल सकते हो कि I am not hungry at all. मुझे बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही है। I am not sleepy at all. मैं बिल्कुल भी बोर नहीं हुआ हूं। I am not bored at all. हम तीनों ही इंटेलिजेंट हैं। All three of us are intelligent. लेकिन अगर आपने कहना हो हम दोनों ही इंटेलिजेंट हैं तो ऑल टू ऑफ अस नहीं आएगा। Both of us are intelligent. मुझे इन पर शक हो रहा है। I am getting suspicious of them. मैं बता नहीं सकता कि ये कितना अमेजिंग है। I can't describe how amazing it is. या फिर I can't express how amazing it is.
मेरे रास्ते से हट जाओ। Move out of my way या फिर Get out of my way. तुम्हारे आने से मेरी ज़िंदगी में बहार आ गई है। You have brought fortune to my life. Sakshi, मैं तुम्हारे लिए लिपस्टिक लाया हूँ। I have got lipstick for you.
तुम्हें नहीं लगता ये कुछ ज़्यादा ही छोटी है?
साक्षी ने कहा, तुम्हें नहीं लगता कि ये कुछ ज़्यादा ही छोटी है? बहुत बार हम अपना सेंटेंस इस तरह से शुरू करते हैं, तुम्हें नहीं लगता कि ये ऐसा ऐसा है? इंग्लिश में जब इस तरह की बात बोलनी हो तो अपना सेंटेंस शुरू करो, don't you think. Don't you think it is too small. तुम्हें नहीं लगता कि ये कुछ ज़्यादा ही महँगी है? Don't you think it is too expensive. Coffee बहुत ज़्यादा गर्म है। इसे हम इंग्लिश में कैसे कहते हैं? The coffee is very hot. इसके लिए एक Modern English Words सिखाता हूँ। आप बोलो the coffee is piping hot. इसका मतलब है कॉफ़ी बहुत ज़्यादा गर्म है। The coffee is piping hot. आप इस उम्र में इतने एनर्जेटिक कैसे हो? How are you so energetic at this age? सभी फ्लेवर्स मुँह में पानी लाने वाली हैं। All the flavours are mouth watering. हम जब भी बाहर जाते हैं इनके नखरे खत्म होने का नाम ही नहीं लेते। Whenever we go out, her tantrums don't seem to end. इस सड़क पर कोई गड्ढे नहीं हैं। There are no potholes on this road. इस सड़क पर गड्ढे ही गड्ढे हैं। This road is full of potholes.
Awal, तुमने नई वाली कुली नंबर वन देख ली?
ना, it's not my type. It's not my type का मतलब है कि जिस तरह की मुझे पसंद है वो वैसी नहीं है। It's not my type. ये आप किसी भी चीज के लिए बोल सकते हो। जैसे मान लो आप कोई घर देखो तो आप बोलो इट्स नॉट माई टाइप, जिस तरह का मुझे पसंद है ये वैसा नहीं है। अगर आपको किसी सिटी के बारे में बोला जाए कि ये शहर कैसा लगता है तो आप बोल सकते हो इट्स नॉट माई टाइप, जिस तरह का मुझे पसंद है ये शहर वैसा नहीं है। या फिर आप किसी इंसान के लिए भी बोल सकते हो she is not my type, वो वैसी नहीं है जिस तरह के लोग मुझे पसंद है। He is not my type, they are not my type.
आपको पता है English में रिक्शा को क्या बोलते हैं? रिक्शा को रिक्शा ही बोलते हैं। ये वर्ड आया है जापानीज वर्ड जिन रिकिशा से, जहां इसका मतलब है जिन यानी इंसान, रिकी यानी पावर, ताकत, जोर, और शाह मतलब कैरेज यानी पहियों वाली सवारी। जिन रिक्शा ये है जापानीज में और Hindi और English में हम इसे बोलते हैं रिक्शा। मेरे कप में चाय डाल दो। Pour the tea in my cup. लगता है मैंने गाड़ी खुली छोड़ दी। I think I left the car open. Sakshi, आओ वीडियो बनाएं। Come let's make a video.
मेरे हाथ में दर्द है। I have a pain in my hand.
मैं इसके बहानों से तंग आ गया हूं। I am fed up with her excuses. आप इसे इस तरह से भी बोल सकते हो, I am sick and tired of her excuses, यानी मैं इसके बहानों से पक गया हूं, अक चुका हूं, ऊब चुका हूं। I am sick and tired of her excuses. आज तो पसीने पसीने हो गया हूं। I am all sweaty today. मैं मीठे का शौकीन हूं। अगर आपने इस बात को English में कहना हो कि मैं मीठे का शौकीन हूं, मुझे मीठा पसंद है, तो English में कैसे कहेंगे? इसे आप बोलो I have a sweet tooth. इसका मतलब ये नहीं कि मेरा दांत मीठा है, ये एक फ्रेज है, इसका मतलब है कि मैं मीठे का शौकीन हूं। सो अगर आपको कोई कहे तुम्हें मीठा पसंद है या नमकीन, तो English में बोलो I have a sweet tooth, मतलब मैं मीठे का शौकीन हूं।
सौ रुपए लगेंगे।
ये ऑटो वाली कुछ ज्यादा ही पैसे मांग रही है। This auto driver is charging too much. रुको, इस पर पैर मत रखना।
हाँ।
Don't step on it.
अरे ये तो बना ही पैर रखने के लिए। It's meant to be stepped on.
Sakshi ने कहा it's meant to be stepped on. इसका मतलब है कि ये पैर रखने के लिए ही बना है। It's meant to be का मतलब है कि ये इसी काम के लिए बना है। जैसे it's meant to be eaten, ये खाने के लिए बना है। It's meant to be worn, ये पहनने के लिए बना है। इसी तरह it's meant to be stepped on, इस पर पैर रखने के लिए बना है।
इस मज़ेदार लेसन की तरह मेरा फुल spoken english Course भी बहुत अलग है, बहुत खास है, जिसमें मैंने बिगिनर लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक स्टेप बाय स्टेप सिखाया है, बहुत ही मज़ेदार तरीके से सिखाया है। जो English बिल्कुल नहीं बोल सकता वो भी बोलने लगेगा। इसमें आपको 60 वीडियो लेसन्स मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे, क्विजेस मिलेंगे, प्रैक्टिस ग्रुप होगा जहां स्टूडेंट्स ऑडियो और टेक्स्ट मैसेजेस में प्रैक्टिस करते हैं और कोर्स कंप्लीशन के बाद सर्टिफिकेट भी मिलेगा। इसे ज्वाइन करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर आप Awal English dot com पर भी जा सकते हैं। होना है सफल तो फॉलो Awal।